शनी की आकरशक दुनिया में आपका स्वागत है। यह विशाल ग्रह सूरस से छठा ग्रह है और सौर मंडल का दूसरा सबसे बढ़ा ग्रह है। शनी के रिंग्स की सबसे खुबसूरुत बात यह है कि यह रात के आकाश में सबसे अधिक पहचानन योग्य मैंसे एक है। तो चलो जानते हैं शनी के कुछ ऐसे ही फैक्ट के बारे में। शनी पर आप खड़े नहीं हो सकते क्योंकि शनी एक गैस दानव है। इसका मतलब यह है कि प्रित्वी के विपित इसके कोई कठोर स्थै नहीं है। दरसल इसकी स्थै मुख्य रूप से हिलियम से बनी है। हाँ वही गैस जो आपको जनमदिन के गुबारों में मिलती है। शनी के चारों और जो अध्वुचले दिखते हैं हमें देखने में लगता है कि वो ठोस हैं परन्तु वे ठोस नहीं हैं। वे वरप, धूल और चटान के टुकणों से बने होते हैं। इन में से कुछ टुकडे रेत के कंड से भी छोटे होते हैं जबकि अन्या गगन चुंबी इमारतों से भी उंची होते हैं। क्या आपको पता है कि सैटरन के कितने मून्स हैं। बता दूं कि सैटरन के 146 मून्स हैं और जानकर हैरानी होगी आपको कि शनी का सबसे बड़ा मून बुद्ध ग्रह से भी बड़ा है जिसका नाम टाइटन है। इनका नाम रोमन देपता सैटरन के नाम पे रखा गया था और युनानियों में इसे क्रोनस के नाम से जाना जाता है और हमारे हिंदू में शनी देपता के नाम से। शनी ग्रह सूरे से लगग 142 क्रोड 66,421 किलोमेटर दूस थे थे। यदि आप एक बहुत विशाल समुद्र में शनी को रखते हैं तो वो कभी डूबेगा नहीं बलकि तैरने लगेगा क्यूंकि शनी का गनतब पानी के गनतब से काफी कम है। शनी सूरे के चारों और बहुत धीरे से चलता है। शनी पर एक वर्ष प्रित्वी के 39 वर्षों के बराबर है। ये अपनी अक्ष पर बहुत तेजी से स्पिन करता है। शनी का एक दिन धर्ती के हिसाब से 10 गंटे और 14 मिनिट के बराबर है। शनी ग्रह की स्टैक का ओस्तन तापमान लगवग माइनस 139 डिग्री सेल्सियस है। शनी ग्रह अकार में प्रित्वी से 9 गुना बड़ा है। यह लोहा और चटानों के कोर से बना हुआ है। ये धातू हाइड्रोजन की परत से गीरी हुई है। शनी ग्रह पर सबसे पहले पायोनीर अभियान भेजा गया था जो 6 अप्रेल 1973 को भेजा गया था। जिसने शनी के चल्लों के वारे में खोज की थी। इसके बाद सितंबर 5 1977 को वाइजर अमेरिका की तरफ से भेजा गया था। यह अभियान 13 नवंबर 1980 को शनी पर भेजा गया था। इसने शनी के चल्लों की लवग हजार से जादा तस्वीरे खींची थी और सनी के चल्लों के बारे में बहुत जानकारी थी। तो ये थी शनी की आकर्शक दुनिया की जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लग तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है।